अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? ठीक है, उम्मीद करते हैं कि सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और ये देखिए मुझसे एक मसाला सिर्फ ना खुला रह गया था, आप देख सकते हैं क्या हुआ पड़ा है मेरी किचन की हालत। ये देखिए, ये छोटी छोटी सी आपको नज़र आ रही है कीड़े। ये तो एक यहाँ पर ना मुझे उड़ता हुआ नज़र आया तो मुझे पता चला कि भाई मेरे साथ भी वही हाल हुआ पड़ा है जो कि naush के साथ हुआ पड़ा था। ये देखिए कितनी ज़्यादा हुई पड़ी है। और ये पता है किससे हुआ? ये हुआ है चाट मसाले से। एक चाट मसाले का पैकेट मुझसे कहीं थोड़ा खुला रह गया था, वरना हमेशा मैं ये करती हूँ कि चाट मसाला तो बिल्कुल भी खुला नहीं रखती हूँ, लेकिन बस ये मेरे नसीब में लिखा था इस तरह होना। तो अब मैं इसको साफ़ करती हूँ जल्दी से। वैक्यूम से तो मैंने साफ़ कर लिया था, अब मैं इसको गीले कपड़े से साफ़ करूँगी। और ये जो है ना, ये ये तो पेंट की है, मैंने हमें जब ये बना रहे थे ना तो ये पता नहीं पेंट है क्या कहते हैं इसको, गिलो कहते हैं, वो लगी हुई, ये नहीं उतरती। मैंने बड़ी कोशिश की इसको उतारने की। जो चीज़ें मैंने लगाई हुई वो उतार लेती हूँ, बाकियों का अल्लाह मालिक है। थोड़ा सा इसके ऊपर ना मैं स्प्रे करके छोड़ दूँगी ताकि अच्छे से इसकी ग्रीसिंग जो है ना सारी ख़त्म हो जाए। ग्रीस तो नहीं, लेकिन मसालों की चिपचिपाहट होती है ना, ताकि वो ख़त्म हो जाए। दोनों का ही मैं यूज़ करूँगी ये। इससे सारी जो भी ये चिपचिपाहट सी है इसकी, ये सारी ख़त्म हो जाएगी। ये करके इसको ना थोड़ी देर के लिए मैं रख दूँगी। कि बाकी सारे कवर वाले थे, बंद थे सारे, और ये भी बिल्कुल सील पैक, इनमें तो डेफिनेटली नहीं जा सकती हैं। ये भी सील पैक है, ये भी सील पैक है, और ये भी बिरयानी मसाला था, लेकिन ये सील पैक है, दोनों सील पैक हैं। चिकन पाउडर भी सारा सील पैक है, लेकिन फिर भी मैं ना इसको चेक करूँगी। इसकी से वैसे भी मैंने चिकन पाउडर डालना है, ये ख़त्म हुआ पड़ा है, इसमें मैंने ऐड करना है इसको। तो बस इनको भी मैं सारा साफ़ कर लूँगी। ये शेल्फ़ जो लगी हुई थी इसके अंदर वो मैंने सारी साफ़ कर ली है, और अब इसको दोबारा लगाऊँगी। सारा मैंने क्लीन कर लिया है, बस अब इसके अंदर ना मैं टिश्यू लगाऊँगी इस तरह। और ये कीड़े नहीं है, ये कीले लगी हुई हैं, और ये भी पता नहीं कोई डेंट लगा हुआ है यहाँ पे। कि ये जो ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। इसको मैंने बड़ी कोशिश की साफ़ करने की, लेकिन हो ही नहीं रहा साफ़। बाकी बिल्कुल क्लीन हो चुका है। मैं इसके अंदर ना थोड़ी सी स्प्रे करूँगी मोर्टीन की, और थोड़ा सा इसको रहने दूँगी। मोर्टीन की या एक दूसरे वो करती हूँ। ख़त्म हुई पड़ी तो ये दो हैं मेरे पास, ये वाली करूँगी, ये ज़्यादा अच्छी है किंग टॉक्स वाली। फिर ये करके ना तो इसको बंद कर दूँगी, जितना ज़्यादा डार्क था ये।
ये भी ब्लैक पेंट है। बस अब इसको बंद कर दूँगी। टाइम के लिए बंद कर दूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सारी मैंने साफ़ कर ली बिल्कुल देखें नीट एंड क्लीन हो चुकी है। और ये चिकन पाउडर डालूँगी इधर इसमें। बाकी मसाले जात मैंने फ्रिज में रख लिए हैं जो खुले क्योंकि अभी इनको वहाँ, यहाँ पे नहीं रख रही हूँ कि मैंने इसके अंदर ना किंग टॉक्स किया तो मुझे लगता है कि उनके अंदर कहीं, हालाँकि मैंने पैक किया हुआ अच्छे से, लेकिन फिर भी बस नहीं कर रही हूँ, अभी नहीं रख रही हूँ तो उनको है ना मैंने फ्रिज में रख दिया है। ये देखिए यहाँ पे मैंने फ्रिज में रख दिया कुछ यहाँ पे रखे हैं, सारे इकट्ठे रख देते हैं। ये सारे कामों से फ़ारिग होकर मैंने किचन सारा क्लीन कर लिया तो अब आ जाते हैं कुकिंग की तरफ़। और आज आप लोगों ने वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करी, मैंने बहुत ही मज़ेदार किस्म के आप लोगों को दो रेसिपीज़ देनी है एक वीडियो में, ठीक है? मैंने यहाँ पे ना ये मैं इसको सारा मैं देख रही थी कि मेरे पास कितने चिकन लग गए तो ये मेरे पास तकरीबन डेढ़ के जी के बराबर थे। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, मैं दो रेसिपीज़ बनाऊँगी, पहले मैं अपने और ताहिर के लिए जो बनाऊँगी मैं उनको मैरिनेट करूँगी, फिर मैं बच्चों के लिए जो बनाऊँगी वो मैरिनेट करूँगी। तो ये देखिए मैं इसको कट्स भी मैं इनको डिफरेंट दूँगी, इस तरह से जो मैं ओवन में बेक करूँगी और एक को ना मैं ऑयल में फ्राई करूँगी। जिनको मैं ओवन में बेक करूँगी उनको मैं इस तरह से कट लगा रही हूँ। ऊपर से आप इसको एक इस तरह से बड़ा सारा कट लगाएंगे और इनको बिल्कुल फैला लेंगे। इतना कट लगाएंगे कि आपको इसके अंदर की जो बोन है ना वो नज़र आने लग जाएगी। तो बस ये सारे मैंने इस तरह से कट करके लगा लिए थे। अब हम इसके अंदर जो मसाले जात ऐड करेंगे वो ये सारी हैं, बिल्कुल ये मेरी अपनी रेसिपी है और मैं इसको इसी तरीके से बनाती हूँ। यकीन जाने कि इतने ये टेस्टी बनते हैं। और अगर आप लोगों के पास बेकिंग ओवन नहीं है तो आप लोग इसको ना स्टोव पे भी आप लोग इसको फ्राई कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा टेस्ट में फ़र्क आएगा, लेकिन ये है कि जो इसके अंदर ये सारे आप लोगों को लिस्ट नज़र आ रही होगी मसाले जात की, ये सारे मैंने थोड़े थोड़े से ऐड किए हैं, लेकिन इन सब का ही टेस्ट बहुत ही मज़े का आता है। अच्छा, अगर आपके पास पेरी पेरी सॉस नहीं है ना तो कोई ये नहीं है कि आपने मस्त वही डालनी, तो आप वन टेबल स्पून ना चिली सॉस ही डाल दें। मैंने यहाँ पर हाफ हाफ टेबल स्पून जो है ना चिली सॉस और पेरी सॉस लिखी हुई है। और अगर आपके पास नहीं है तो आप वन टेबल स्पून ना इसके अंदर चिली सॉस ही ऐड कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर ऑलिव ऑयल ऐड किया था, आप चाहें तो सिंपल वाला वेजिटेबल ऑयल भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और बाकी जितने मैंने टी स्पून लिखे हैं आप लोग देख सकते हैं, जो मैंने टेबल स्पून लिखे हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो बस हम अच्छे से सारा जो है ना इसको अब मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से ना हम लोग मिक्स कर लेंगे। आप इस स्टेज पे इसको टेस्ट भी कर सकते हैं, जो आपको कमी बेशी लगे आप बढ़ा और कम भी कर सकते हैं इसमें। और मेरे पास ये तकरीबन सिक्स लेग पीसेस थे, सेवन हंड्रेड ग्राम के बराबर थे ये। काफ़ी बड़े बड़े पीसेस थे इसलिए वन हंड्रेड ग्राम से ज़्यादा ही थे। तो अब हम जो हमने मैरिनेशन रेडी किया था अच्छे से सारा हम इसके ऊपर कोट कर लेंगे और इसको हम तकरीबन वन आवर के लिए ना फ्रिज में रखेंगे। हम लोग इसको वन आवर के लिए इसलिए रखेंगे ताकि हमने जितने भी सॉसेज इसके अंदर ऐड किए हैं वो अच्छे से सारी मैरिनेट हो जाएँ चिकन के अंदर। तो अब ये देख सकते हैं मैं दूसरे चिकन लिए इसको मैं सिंपल वाले कट लगा रही हूँ, उनको हम लोग फ्राई करेंगे। और इसकी भी मैं आप लोगों को दो रेसिपीज़ देने वाली हूँ। समझिए आज एक वीडियो में आप लोगों को तीन रेसिपीज़ मिलेंगी और ये बहुत ही मज़े की मैं अपने बच्चों के लिए स्पेशली बना रही हूँ, लेकिन ये बड़े भी आराम से इंजॉय करके खा सकते हैं। इसके अंदर बहुत ही लेस जो है वो इंग्रेडिएंट्स जाएंगे, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रंची बनेंगे। तो इसके अंदर मैंने साल्ट ऐड कर लिया था, साथ में मैंने चिकन पाउडर ऐड किया है, साथ ही मैंने ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है और इसके साथ ही मैंने इसके अंदर बेकिंग पाउडर ऐड किया है और साथ ही मैं इसके अंदर थ्री टेबल स्पून भर के मैं इसके अंदर कॉर्न फ्लोर के ऐड करूँगी। और इसके साथ ही हम लोग ना ये सारी चीज़ें ऐड करके इसके साथ हम लोग ऐड करेंगे एक अदद अंडा। और यकीन जानिए कि आप लोग जब ये बनाएंगे अपने बच्चों के लिए ना तो KFC से कम बिल्कुल भी नहीं लगेंगे उन्हें। तो बस ये सारी चीज़ हम अच्छे से कोट करेंगे इन चिकन के ऊपर और हम हम लोग इसको इतने तक हम इसको रखेंगे जब तक मैं बच्चों के लिए पोटैटोज़ कट करूँगी फ्राइज़ बनाने के लिए, तब तक ये तकरीबन 10 से 15 मिनट तक आप लोग ना इसको मैरिनेट करके ना आप लोग रख दें इसको। तो चिकन है तो साथ में आपको पता है बच्चे फ्राइज़ भी लाजमी मांगते हैं, तो फ्राइज़ मैं बनाना बताऊंगी आप लोगों को, बहुत ही ईजी वे में मैं बनाती हूँ। यकीन जानिए कि बिल्कुल मेरे बच्चों को लगता है कि KFC वाले फ्राइज़ ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने फ्राइज़ जो थे वो कट कर लिए सिंपल। मैं इसके ऊपर डालूँगी दो से तीन टेबल स्पून तक कॉर्न फ्लोर, बस कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। पहले पता है क्या मैं क्या करती थी, मैं कॉर्न फ्लोर और साल्ट ना मैं दोनों इसके ऊपर ऐड करती थी, लेकिन फिर भी थोड़े से ना कुछ टाइम के बाद सॉफ्ट हो जाते थे। लेकिन एक दिन ना मैंने साल्ट नहीं ऐड किया, यकीन जाने कि बिल्कुल बहुत ही क्रंची बने थे। तो बस अब मैं यही करती हूँ कि साल्ट बिल्कुल भी ऐड नहीं करती, सिर्फ मैं कॉर्न फ्लोर ऐड करती हूँ और फ्राइज़ बनाती हूँ तो बिल्कुल भी नहीं जुड़ते हैं ना, सारे अलग अलग से रहते हैं। साथ ही मैं पोटैटो वेजेस भी कट कर ली हूँ, मैं ताहिर के लिए और अपने लिए बनाऊँगी पोटैटो वेजेस। ओवन में मैं बेक करूँगी इन पोटैटोज़ को। तो ये देखिए मैंने इनको इस तरह से ना साइज़ में मैंने इसको कट कर लिया, थोड़े से ना इनको देखिए मोटा मोटा से मैंने कट कर लिया इस तरह से। तो बस इसके ऊपर हम अपनी मर्ज़ी की मसाले ज़्यादा ऐड करते हैं। मैंने इसके ऊपर साल्ट डाला, थोड़ा सा मैंने ब्लैक पेपर डाला, थोड़ा सा मैंने ज़ीरा पाउडर डाला, साथ ही मैंने चिली फ्लेक्स डाले और इसके साथ ही इसके ऊपर मैं ऐड करूँगी वन टीस्पून तक मैंने चिकन पाउडर भी इसके ऊपर ऐड कर लिया था और वाइट पेपर भी ऐड किया था। बस समझे जो मुझे अच्छे लगते हैं, आप लोगों को भी अगर चाहे सिंपल ब्लैक पेपर और साल्ट इसके ऊपर ऐड कर लें, simple red chilli powder add करें और साल्ट ऐड कर लें। साथ ही मैंने इसके ऊपर लेमन जूस और वन टेबल स्पून तक ना मैंने इसके अंदर ऑलिव ऑयल ऐड किया था। ऑयल डालना ज़रूरी होता है, चाहे आप ऑलिव डालें चाहे आप सिंपल वेजिटेबल ऑयल डाल लें। और इनको अच्छे से हम लोग इस तरह से मिक्स करेंगे और इसको ना मैं अब ओवन में ही बेक करूँगी। तो बस ये फ्राइज़ हमारे रेडी हो चुके हैं, इनको हम लोग निकाल लेंगे। बहुत ही मज़े के और क्रंची बने थे हमारे फ्राइज़। तो चलिए जी अब चिकन को फ्राइड कर लेते हैं और जो ऑयल मैंने फ्राइज़ के लिए यूज़ किया था उसी में ही मैं बनाऊंगी। ज़रूरी नहीं कि आपने भर भर के ऑयल डालना है, पता है ऑयल बहुत महंगा हो गया है, इसलिए आप लोग साथ खड़े होकर इसको इस तरह टर्न करते जाएं और उसको पकाते जाएं। ज़रूरी नहीं कि आपने मुंह तक ही भरनी है ऑयल से। तो बस ये देखिए जो मैंने सिंपल मैरिनेट किए थे मैंने इस तरह से बनाए हैं और तकरीबन ट्वेंटी मिनट लगे थे इसको बनाते हुए। अब आप देख सकते हैं कि मैंने ना यहाँ पर जो दूसरे चार पीस मैंने छोड़े थे और इनको ना मैं इस तरह से थोड़ा सा मैंने इसके अंदर कॉर्न फ्लोर और डाला ताकि ये ना बहुत ही ज़्यादा स्टिकी से हो रहे थे। इसके साथ ही मैंने इसको क्रम्स में इस तरह से डाला और बस इसको मैंने फ्राई कर लिया। ये भी यकीन जानिए बहुत मज़े के बने थे, हर एक लेग पीस का टेस्ट इतना बिल्कुल अलग आ रहा था।
इसको बहुत हाई फ्लेम के ऊपर नहीं बनाना है, अपने मीडियम से लो फ्लेम के ऊपर बनाना है, क्योंकि चिकन लेग पीस है। थोड़ा सा ये टाइम ज़्यादा लेते हैं बाकी चिकन से ना पकने में, क्योंकि अंदर से कच्चे ना रहें। और ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म के चिकन जो है वो रेडी हो चुका है तो बस मैं जल्दी से इनको डिश आउट करूँगी और बच्चों को दूँगी। यहाँ पे बच्चों को बड़ी भूख लग रही थी, क्योंकि काफ़ी काम मेरा बढ़ गया था आज किचन में। और सिर्फ कैबिनेट ही नहीं साफ़ करनी थी, पता है आपको जब किचन का आप काम स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारे काम निकल आते हैं। तो नहीं, चलो अंश रही ले जाओ, ये आपकी प्लेट है। और
Thank you.
Welcome. ये है प्रीशे की plate.
Thank you.
Welcome welcome.
You.
चलो आ जाओ बैठो, चलो खाओ। मज़े के बने। I I love you too. आओ thank you again करो, हार्ट तो दो ना। अच्छा आप बताओ कैसे बना है?
बहुत मज़े का
जूसी है ना, बहुत सॉफ्ट सा बना है ना। आप बताओ ना साहल,
मैंने
चखो ना फिर बताओ। साल जो है ना वो बिल्कुल ओरिजिनल वाले रिव्यू देता है कि अभी मैंने चखा ही नहीं है।
मम्मा।
जी बेटे।
गुड।
आओ thank you so much.
ये भी खा रहा
अच्छा ये फ्राइज आपने गिरा दी, उठाओ भी खाओ। चलो खाओ, चलो खाओ जी बेटे।
मम्मा मम्मा मैं अच्छा मुझे मुझे दे
अच्छा thank you so much. Tissue दे दूँ? हम्म। लोगों को दिखाऊं कि इतना जूसी बना है, आप देखें इसको ज़रा, देखें कितना सॉफ्ट और जूसी बना है। ये देखें, बस ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना इसे। अगर आप ओवर कुक करते हैं तो सारी जूसीनेस जो है ना वो ख़त्म होकर ऑयल में ही चली जाती है। दूसरी तरफ से ना मैंने ओवन को प्री हीटिंग पे लगा दिया है, तकरीबन फिफ्टीन मिनट हो गए कि मैंने ओवन को प्री हीटिंग पे लगाया था। तो बस अब फाइल लगाऊंगी, फाइल इसलिए लगाऊंगी ताकि फिर ये ट्रे बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, तो इतना ज़्यादा मेहनत से वॉश करना पड़ता है, इसलिए बस फाइल लगाऊंगी ताकि ना आराम से ना ये हटा लें और बस नीचे ट्रे बिल्कुल क्लियर होती है। चिकन बहुत ही अच्छे से देखिए मैरिनेट हो गया है, बस ये रख लूँगी सारा इस तरह। मेरा दिल चाह रहा है इसके ऊपर एक एक कट और भी लगा लूँ, देखती हूँ।
कि कटना और लगाने लगी हूँ यहाँ पे, ताकि मेरा दिल चाह रहा है कि ये ना जल्दी कुकड हो जाए बस। मैं आपको करीब से दिखाऊँ ऐसे, देखिए इस तरह। और जो ये मैरिनेशन बचा हुआ है तो ये इसके अंदर डाल दूँगी।
तो बस जो लेफ़्ट ओवर मैरिनेशन था वो मैंने सारा इसके ऊपर ही डाल लिया, इसको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। और अब मैं जल्दी जल्दी लगी हुई थी क्योंकि ताहिर के आने का टाइम हो गया था और मेरी यही कोशिश थी कि उनके आने से पहले ना चिकन रेडी हो जाए। बेकिंग ओवन में थोड़ा सा ये कि थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है चिकन कुकड होने में, लेकिन मैंने पहले से प्री हीटिंग पर लगाया हुआ था तो ओवन बहुत ही बहुत ही अच्छे से ना गर्म हो चुका था। तो बस हम लोग चिकन जो है वो इसके अंदर रख देंगे। और पहले मैंने इसको ऊपर लगाया, फिर मैंने सोचा कि नहीं नीचे से लगाती हूँ क्योंकि फिर ऊपर बहुत जल्दी कलर आ जाता है और नीचे से ना चिकन कुकड नहीं होता। तो मैं इसको बिल्कुल लास्ट वाली जो है यहाँ पे लगाऊंगी और रो में लगाऊंगी इसको। बस हम लोग तकरीबन इसको ना फोर्टी फाइव मिनट लग ही जाते हैं ना कुकड होने में। तो यहाँ पर मैं जल्दी से सॉस बना लूँगी, रेडी करूँगी। यहाँ पे बहुत ही मज़े की लगती है ये। मैंने हाफ़ कप तक दही ले ली है, इसके अंदर मैंने तकरीबन थ्री टेबल स्पून तक मायोनीज़ के ऐड की है और इसके साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे half teaspoon, one third teaspoon मैंने इसके अंदर ऐड किया था लहसुन का पाउडर, साथ ही मैंने वन टीस्पून इसके अंदर ऐड किया है लेमन जूस और साथ ही आप इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून तक ब्लैक पेपर या फिर वन थर्ड टी स्पून तक मैंने ब्लैक पेपर ऐड किया था। पहले मैंने बहुत ही थोड़ा सा ऐड किया था, उसके बाद मैंने थोड़ा सा फिर बहुत ही फीकी लग रही थी, फिर मैंने थोड़ा सा ना इसके अंदर और ऐड कर लिया था। साल्ट नहीं ऐड करूँगी कि लेमन जूस ऐड किया और मायोनीज़ भी है, साल्ट रहने देंगे। तो बस ये देखिए जी हमारा चिकन जो है वो रेडी हो चुका है। बहुत ही आला बना था, यकीन जानिए आप लोग ट्राई कीजिएगा इसको। और आप देख सकते हैं कि शक्ल से भी बहुत ही मज़े का लग रहा है। मुझे मेरा ना फिर से खाने का दिल चाह रहा है, यकीन जानिए इसको देख के। तो ये बहुत ही मज़े के देखिए सारे पोटैटोज़ भी बेक्ड हो चुके हैं। बच्चे जो थे वो सो चुके थे और मैं और ताहिर जो थे अपना डिनर हम लोग इंजॉय कर रहे थे और बहुत ही मज़े की चीज़ें बनी थी सारी। और बस ये थी हमारी आज की वीडियो। तो हमें दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह से मैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी आप लोगों से। ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो को। अल्लाह हाफिज़।